कि दल के लोगों ने अपने विचार रखे हैं और सब लोगों ने जो अपनी बात रखी मैं उनका अभी नंदन करता हूं सब लोगों ने अपने ठंग से अपने अपनी बात रखी है अब आज जो चर्चा हो रही है हमको आज जो विपक्ष में हूं उनको छोड़ करके हमको इधार आ करके हम एक साथ मिले हैं और अब साथ पार्टियां एक साथ हो गई पहले चार पार्टी थी एक पार्टी को तो अपने में ले लिए पार्टी को निकाल दिये और बाकी जो तीन पार्टी बनी रही तो दो पार्टी उधर से निकल करके और इस तरह पांच पार्टीयां थी मिल करके एक निरने उपने अब जो बात थी देखिए जो सारी बात थी कि हम से तो जितना संभाव था हम काम करते रहते और आज सब बोल रहे हैं हमको को कोई किसी के बारे में कुछ कहना है अज सब लोगों को मालूम है ना कि हम कितना सब का प्रेव और संभान करते थे हमने कभी कुछ सोचा है अदर आप लोगों को लेकिन बात चान ली थे हमको को कोई आप लोगों के प्रती नहीं है अब अभी अब अध्यक्ष को छोड़ना पड़ाता हम समर्थन नहीं देते तहीं कैसे होते अजरा बताइए जब पहली बार हमारे यह थे तो हम लोग तो चाहते थे कि भाई रहे लेकिन कहा गया चुनुगा के बाद कि नहीं साहब तो न अब बताईए आपके साथ कितना घूमते रहे हैं चुनाव से लेकर के सब जगह प्लीज सुनिए न मेरी बात हम कहीं आप लोगों पर कुछ कह रहे हैं हमको उस समय कहा गया कि नंद किसोर यादब जी को बनाएंगे तब हमने कहा वह नंद किसोर यादब तो हमारे पुरान आप तो पहें थे ही मंत्री लेकिन आप जरा बता देजिए जो रिजल्ट आया इस बार 2020 का आप उस पर तो आप सब लोगों को मालूम है ना आप आज उसका खाली 2020 का चर्चा करिएगा याद करिए ने 2005 जो हम लोग एक साथ लड़े 2005 के फरवरी में क्या वोट आया और लास्ट तीसरी बार में हमको घोसित किये थे तब तीसरी बार कितना वोट आ गया था हम लोगों को और उसके बार जब चुनाव हुआ 2005 में तो क्या इस्थित्य हुई 88 और 55 और उसका सरकार बनी और पूरा का पूरा काम किये हम लोग और पिर क्या हुआ था 2009 में जब लोग सभा का चुनाव हुआ तो हम लोग कितना जीते थे जे डी यू बीस और आप लोग बीजेपी बारह तो हम लोग तो सब करते रहे और 2010 में चुनाव हुआ तब क्या हुआ 115 अब आप ये कानवे आप मिल करके लड़े क्या हुआ बताइए और आज सुनन बैठो नो तुम क्या जानते हो बैठो अरे जिस दिन पिता जी की मृत्यू हो गई और उस दिन पूरे पटना में मातर थारा परसंज भोट हुआ था और तब आप जीते थे हम लोग आपके ल संबंध पौरानिक है और उनका ठेथ हो गया खुरत हम लोग सरकार में आए और उसकार आप ही को जब बना है क्या बोलो मत चुप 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 अब कित्रा प्रेम करते रहे कित्रा सम्मान देते रहे आज यार आगा देखो बोलना जरूर बोलोगे तभी केंद्रवाला कोई नहीं आगे बढ़ावेगा अब आप समझ लेजिए हम तो नहीं था तैयार उत्फ हालत हो गई थी स्मार के चुनाओं में 2010 के चुनाओं में mostly 2020 के चुनाओं में ओर जो हालत हो गई थी हम जो भूम रहते तभी बात हो रहे दिख रहे थे और किसको खिलाप में खड़ा कड़ा दिया गया था सब चीज के बावजूद हमारे मन में कोई बात नहीं था और हमने कहा था कि भई नहीं ज़्यादा सीट आप दीते हैं आपका बनना चाहिए मुख्यमंत्री मेरे उपर पूरा दबाव दिया गया कि नहीं साहब आप ही सम्हालिये बन जाईए तो अंत में हम तयार हो गए लेकिन आप जानते हैं जिस आदमी को हमने अपने पार्टी में नीचे से उपर लाया और उसको उधर दिया उसको किस तरह से अंदर में करके और अंत में हमने एक बार अपनी जगह पर 2020 के दिसंबर में जह हम राष्टी अध्यक्स थे पार्टी के और हमने अपनी जगह पर दे दिया और बाद में अपनी मर्जी से कोई कहीं गया और अंदर चला गया हमारे पार्टी के तमाम लोग बोलने लगे कि साह बहुत हम कुछ नहीं बनना चाहते हैं लेकिन आप जान लीजिए आज हम काम कर रहे हैं तो आज आपको दिक्कत हो रहा है कि अलग हो गया बता ही तो 2017 में हम अलग हो गये थे इंसे अब बोलिया नहीं लोग के उपर जो किया गया अब उसका पांस साल भी तिया अब तो इनलों के पास कुछ नहीं है जो उसमें कहा गया था इनलों के बारे में कि यह चीज है और अब तो कुछ नहीं है आप समझ लेजिए आप समझ लेजिए वहां से इतना कहा गया और मेरे साथ लोग इतनी बातशित करके अपने साथ लाए और अपने साथ लाए तो जो भी था हमने किय लोग सभाई के चुनाओं में क्या हो गया विदान सभाई के चुनाओं उसका हो गया कि हम खतम हो जाए हमको तो कोई मतलब नहीं था लेकिन जब अपने लोगों से बताईए हमको अच्छा लग रहा था आप जड़ा सोचिए तो किन को किन को हटा सुसील कुमार मोधी जी मु नहीं बनाया इस सब लोग जो पुराइए प्रेम कुमार जी को नहीं बनाया पुराने साथी नंकिशोरी आदब नहीं बनाया इस सब लोग जो पुराने साथी थे राम नरायन मंदल विनोत नरायन जा और भी कई लोगों को नहीं बनाया खाली पहले वाले मात्र दो लोगो को बनाया हमको लगा कि चलिए अब उनकी पार्टी है जो भी करे अब आज स्थिती है जैसी स्थिती है कि अब हमको जो भी लोग थे आप तो जिना बताईए हम किसी से कुछ कहते थे सबसे कामी कर रहे थे बात कर रहे थे जो कुछ भी था लेकिन इसमें आप लोगा का कुछ नहीं है लेकिन धीरे धीरे जो दिल्ली से ये खबर आई कि हम सब चीज को छोड़ करके इन लों के साथ हैं इनको छोड़ करके हम इधर आ गए थे और क्या वह अभी तो आप इसको बता रहे थे उसमें तो बड़ा खराब लगा था भई 17 की बात है जब मीटिंग हो रही थी हम लोग जहां आप समझिए पटना इन्वर्स्टी की बात थी हमने कहा कि भाई इसको नैश्णल बना दीजिए राश्ठी ए सेंट्रल इन्वर्स्टी आप उसको नहीं माने पहले central university होताए अरे आप तो आप लग जाईए ना हम इतना दिन से central university कहे हैं अब आप कर देंगे दिल्ली वाले ताज़कर परचार तो खाली दिल्ली का होते रहता है सारा social media से ले करके एक एक चीत पर सारे प्रेष सब चीत पर कब जा और इसलिए अपना छपेगा तो उसमें तो कोई रादे नहीं रखेगा कि हम लोग डिमांड कर रहे तो जो चीज हम सुरू से कहते रहे तो मेरी बात तो सुनते नहीं थे आप जड़ा बताईए हम कितनी बात जाकर कि करते रहे और आपको मालूम है न जब आप लोग आ गये थे साथ 2017 में तो उसके पहले ही न साथ निश्य था हर घर नल का जल के लिए भी हर घर आप ही बताईए हर जगा हर जगा एक एक चीज अरे बैटिये न इस सब में क्या है अरे हम दूसरी बात सुनिये अरे आप तो आप तो कहां से कहां हो जाते हैं कोई चीका ना है अपका एक एक चीज अरे बैटिये न इस सब में क्या है अरे हम दूसरी बात सुनिये अरे आप तो आप तो कहां से कहां हो जाते हैं कोई खीका ना है आपका आप तो कुछ कुछ बोलते ही रहते हैं रेगुलर ऐसे ही अपहले कहां थे अप फिर कहां गया फिर कहां गया कुछ बोलते रहते हैं इसाब छोड़िए हम सब देखते रहते हैं उसाब की बात छोड़ दीजिए लेकिन आप बताई जो साथ मिनिस्ट्रे में था सब के लिए हम नहीं सुन पा रहे हैं आप क्या बोल रहे हैं आप मेरी बात हम तो बहुत सिंपुल आप लोगों पर हम कुछ कह रहे हैं अरे आप लोगों पर कुछ कह रहे हैं हम तो दिली से जो भी है एक जान लीजिए हम लोगों ने जो किया तो incapable साथ था 14 अज़ू पहिले से इंहों के सात्स पृश्चत तयई था घरा उसको आप ही माने और उसके बाद जो बात हुए एक दिली में एक बार मिटिंग हो थी तो हम से पूछा गया कि आप जो कह रहे हर गर नलका जाल उसको करिएगा मिंटेनस हम भी बिल्कुल मिंटेनस होगा इसको कर रहा है ता इसे फड़ी है यह खाली पहुचा देंगे और बात बनी होगा और बाद में जब केंदर ने इसको तै किया अब आप लोग आ गये थे तम न दिल्ली से कहा गया छे हजार करोर रुप्या दे करके कि माल लीजिए दिल्ली वाला माल लीजिए ताकि दिल्ली का हो जाए कि बिहार में हर घर नलका जाल हमने आप ही लोगों के पार्टी के थे हमने उनको निवेदन किया कि इस बात को नहीं लिखना लिख देजिए कि यहां पर पहले से हो रहा तो आप बताईए बिहार में तो सुरू हुआ आप देश में पूर्या कर रहे हैं अन्यू जाता है अरे भाई तो यह भी तो करना न चाहिए कि हर घर नलका जल विहार जैसे गरीब राजी में करने का हम लोगों ने तय किया और यहां पर आप लोग भी स्वामत हुए हुआ हम तो नहीं नहीं माने आप फिर 2020 के बाद भी आ गया दिल्ली से कि फिर पैसवा ले लिजिए और माल लिजिए कि दिल्ली का है हमने फिर कहबा दिया सवाल पैदा नहीं होता है हम राज सरकार की ट्रफ से कर रहा है तो एक एक चीछ जो आप बात समझ रहे हैं एक एक बात हो रहा था अब यहां जो भी काम करते हैं अब वहां के बारे में वहां से होने लगता है कि यह हो रहा है और आप लोग तो साथ में थ चीज को अलग-अलग समय और आप बताईए हम लोगों ने कितना सड़क का निर्मान सुरू कर रहे हैं कितना ज्यादा कराया अब कौन गाउं पचा है जहां हम लोगों ने सड़क नहीं पहुंचा दिया है अरे बैट यह न तो इसी नरकर इसी नरकर है अरे आप ही को न तारीफ कर रहे है छोड़े छोड़ देजिए छोड़ देजिए यह कोई केंदर सरकार के चलते यहां सड़क नहीं है आज के आज साल से केंदर सरकार के चलते यहां पर है और आप लोगों को मालूम नहीं है अरे बहाई ग्रामीन इलाकों में साख़ बनाने का दिन्रम बच्चे हो जा जास्व यह मिर् दिने कौन लिया संधे अचल विहारी बाजपही चौसर कार ने लिया और आप तो मालूम है हम अचल भीहारी बाजपई की सरकार में थे अच जब हम अलग हो गये थे जंतादल से जोर साहथ के साथ और बाद में आप कितना मानते थे अचल जी अचल सदे अचल जी लाल कृष्ण अडवानी जी और मुर्ली मनोहर जोसी जी ऐसा आप केंडर में थे मालूम हो बच्चे हो जान न लो जड़ा जी ये बैट करके उस समय की सरकार ने तै किया अचल जी की सरकार ने तै किया कि हम लोग पूरे बिहार में गाओं में पहुँचाएंगे ये उस समय हम लोग उनके साथ थे और सारा काम जो सुरू करवाया गय सब कुछ और एक एक चीज शुरू किया गया उसी समय ये कोई आज की सरकार का नहीं है कुछ और आप जान रहे हैं हम काहे अलग हुए तेरह में जी हमको कित्रा मानते थे सब लोग तीनों लोग सारे नेता जो सबसे बढ़े नेता थे जब पहली बार ये पार्टी बनी तब अचल जी हम उसके बाद बोलिये अड़वानी जी सब लोग आप ही के एक नेता थे मुर्ली मुनोहर जोसी जी और कित्रा मानते थे एक एक बात हमने कहा और मेरी बात मानते थे हम जिस कॉलेज में हम पढ़ें इंजिनेरिंग कॉलेज में और उसमें हम केंदर में थे और उसमें हमने कहा कि भाई हमें आप पढ़े हैं इस सबसे पुराना है जब देश में मात पास था इंजिनेरिंग कॉले और आप इसको कहें नहीं किये इसको भी करिए तो उस समय उसको स्विकार की अलग से कैबिनिट मिलाए सब एक एक मेरी बात मानते थे तो हम तो चाहते थे जड़ा जान लीजिए तेरम कि अठल जी की तबियत ठीक नहीं है तो भाई इसमें बाकी बाकी जो नेता है इन लोगों का होना चाहिए भडवानी जी का हम तो उनके ये कर रहे थे जब इलोग सुन लो अरे आप बच्चे उसमें तुम्हारे पिता थे तुम लोगों को क्या मता को क्या मालूम है स्रादेश आप जान लीजिए उसको जब ये लोग नहीं माने इसलिए हम सत्रह में अलग हो गए थे आप लोगों से कहा कि हमारे मन में था कि वो लोग हैं लीडर अरे बच्चे हो जान न लो जड़ा अब जो आ गए ये आ गए ही कोई काम किये है जी खाली प्रचार प्रसार के एक्सपर्ट है कोई काम हो रहा है अब बच्चे अब बच्चे बोलो आगे जगह मिलेगा बढ़े बढ़े जब बोलोगे अनाप सराब अब आज बच्चे बोले हैं तो खीक है कुछ बोलिएगा अनाप सराब तसाइद मौका मिल जाए आपको ने तो हला सुन रहे था कि सीडी को मौका मिलने वाला है जो भी को मौका मिले जो बोलिएगा अनाप सराब अरे बच्चे ना आप आप से कोई आज का है हम वीजेपी से अलग थे तब भी न रोज हम से मिलते थे आप बताएदो इस अब का है बोल रहे हैं हाँ आप बोल चुका है बोल चुका है और अच्छा है अब आप कोई भी बोलेगा और उसको जो मान लीजे अब बाद में जगह नहीं मिली हमारी तक्लीफ जान लीजिए जो पहले हमारे स्था संब मिलकर के काम करते थे और उनको मौका नहीं दिया नहीं से लिए इस समय है आप जड़ा जान लीजिए हम को एक एक आदमी अरे यार क्या बात करते हो अच्छा है इतना जादा इतना जादा डिली से सेक्रीटी का इंजाम मिल गया है ना इसलिए बोलो और ये भी हम लोगों के पाटी छोड़कर के गया है तो कुछ बोलेगा तो अप लोगों को कुछ दिली वाला जगा देगा समझे गाई ना भाले लोगों को जगह नहीं मिलेगा आप लोगों मेंसे जो अंद बंद बोलेगा उसी को जगह मिलेगा आप जान लीजिए यही है आप लोगों की पार्टी लेकिन हां मेरे खिलाफ बोलो आप बोलोगे तक कोई जगह तुम को केंद्रे वाला देगा ये जरूर करो जरूर करो जब जगह मिलेगा हमको अच्छा लगेगा कि कम से कम मिले और आप सब लोग एक बार अच्छी तरह जान लेजिए हमने कितना आप सब लोगों का ख्याल रखा हमारे पार्टी के सब लोगों ने समझ लिया कि ये लोग सारे लोग अब आप चले गए अच्छा है आप थोड़िया भी रोग करिएगा आप ये बताइए साथ पार्टी इधर है एक पार्टी में समर्थन कर रहा है आठ पार्टी तो आप लोग ने जाईएगा नहीं तक कुछ है आपका इसलिए भाग रहे आजब कहा गया होगा उपर से कहा गया होगा इसलिए भाग रहे है आप लोग तो आप लोगों में से किसी ना किसी को जगां दिलेगा तो ये सब काम जो हो रहा था इसी के चलते हैं तुम को छोड़ना पड़ा हम जो 17 में छोड़ करके गए और इन लोगों ने जो कोई काम नहीं किया और हम लोगों को नास करने लगे हमारे पार्टी के तमाम लोग भीतर से बोलने लगे और अंत में हम लोगों ने तै किया आप सब लोगों से बात होती थी और ये जब तैय हो गया कि हम लोग जो पहले जहां थे वहाँ पर चले जाएं अब एक साथ हम आगये हम तो आप से पील नहीं होता है और अब हम लोगों का संकल्प है कि हम लोग बिल करके पूरा काम करेंगे बिहार बस आखे बढ़ेगा और हम लोगों से अपील कर रहे हैं देश भर से कितने विभिन प्रांतों के विभिन दलों के लोगों ने फोन किया है हमको कि ठिक किया ये निर्ने लिया और हमने कहा सब मिल करके लड़िएगा एक साथ हो करके लड़िएगा तो 2024 का जुनाव का हिजर्ट होगा अब क्या होता ह क्या-क्या तरह का दिल्ली से चल रहा है कोई काम हो रहा है खाली प्रचार हो रहा है सिर्फ प्रचार हो रहा है लोगों की आमदनी कितनी घट रही है किस तरह का काम हो रहा है तो इस तरह से तो चल रहा है वहां से असिर्फ प्रचार प्रसार रोज-रोज और काम नहीं तो इस पुरे देश में की दिरा मिल करके एक जू ठो करके काम करिए तो पिर सही मौकै पर पनाईएगा एक वार कि अगर इनी को मौका मिला काम नहीं मिला अब तरह का लाम दे रहे हैं आजादी से क्या मतलब था 75 साल में कह रहे थे कि ये होगा अरे भाई आजादी की लड़ाई में कहा थे आजादी की लड़ाई लड़ने वाले कौन थे तो आज कल कुछ न कुछ कुछ न कुछ कहते रहेंगे और उसके बाद अंत में ये तो बापू को भी खतम करेंगे ये आप जान मिदिए क्योंकि जिस तरह से और एक बात और समाज में बिना मतलब का टक्राओ पैदा करना और कभी भी हिंदू मुस्लिम का कुछ जंजट नहीं है लेकिन कुछ लोग चक्कर में रहते हैं समाज में तो कुछ ना कुछ इधर उधर सोचने वाला होगा ही तो कहीं न कहीं इधर से उधर करना और उसका लाब लेना तो अब हम लोग एक जुठ हुए हैं एक एक गाओं एक एक जात हर लोगों के बीच में इस सब बात को हम लोग रखेंगे आई क्या चीज़ है ये तब भाग किया ये भाग किया आप लोग भी जान लिजिए 2010 में हम इन लोग हमारे साथ ही थे लेकिन आप जानते है Minority ने वोट किया और कहां किया गया में भी वोट दिया सारे पत्रकारों ने वहां से वोट किया कि मेरे साथ ते मेरा साथ ते रहते और मेरे चलते मेरे लाई BJP को भी मुस्लिम लोग साथ दे दिये थे गया में और आज गया में क्या क्या बोल रहे है क्या गया के बारे में बोल रहे है जो हम एक एक चीज़ वहां पर काम कर रहे है तो देख लिजिए इलनों का काम है सिर्फ और सिर्फ जन्जट पैदा करना समाज में और जब सब एक जुठो करके रहेंगे तो उसके बाद इनको कोई नहीं पूछेगा और याद करिए जब आजादी किल आई हुई थी उस समय की स्थिती को पैदा करिए फिर से अब इतना दिन हो गया 75 साल हो गया तो नई पिढ़ी के लोग भूल जाते हैं इसलिए तो हम कहते हैं आप जानते हैं तो पूरे बिहार में बापू का एक एक चीज हम लोग इसको हर जगा पर पहुँचा करके और जो आजादी की लगाई में जो हुआ उन सब लोगों की बात को पहुचाने का हम काम कराते रहते हैं ताकि नई पिढ़ी के लोग एक एक चीज को जाने नहीं तहीं लोग अपना बात खाली चलाएंगे धीरे धीरे सब को खतम कर देंगे अभी तो नई आज चीज है यह ना इस अब जितना सब चीज आगे आईसी को देखते हुए और फिर अब तो कितने जादे आप प्रेस वाले भी जो इंडिपेंडेंट रहते थे अब क्या बोले यहां अंदर अंदर उसमें क्या क्या किया जा रहा ताकि एक तरफा सब अब जो मन करे जितना आप दुस्परचार करें करें लेकिन हम लोग मिल करके काम करेंगे और फिर आगे मौका नहीं मिलेगा और ये लोग भाग जए है इस लोग इसलिए भाग जए है कि सुनना नहीं चाहते ना अब समझ लिजिए सच्चाई बात है सच्ची बात को सुन करके नहीं जाना चाहते हैं हम मेरे सामने कितना बात बोल देते थे लेकिन फिर भी वहां से आ करके बोला जाता था आप बठाइए ना जब लोगों के मीटिंग हो रही थी और क्या नहीं हूँ हमने तो सब को साथ दिया एन पिचलम पप्रें शच्च्चाई में सब कर दिया हमारे लोग सब दो करते हैं एक कर दिया है मुझे को फोन आया हम उससमय नहीं वे असके भाद ही हम लोगों नहीं वाचीत आर्ट किया कि आजब लोग एक जुड़ों करके चलेंगे अपने बिहार में और जब सब लोग मिल करके चलेंगे तो आप जान लीजिए कि कुछ नहीं मिलने वाला है कुछ नहीं होने वाला है इस साथ में थे अब जो सरकार में थे तक कैसा कैसा परचार करते रहते थे बताएजे न तब जब हम लोग है तो मिल करके एक एक जगा काम करें एक जुटो करके काम करें और सब लोगों को प्रेदित करें और याद करा दें आजादी की लडाई को याद करा करके हर चीज को याद कराते हुए जब फिल करके सब लोगों को कर देंगे तो जाकर के लाख चाहें कुछ नहीं मिलने वाला है इसलिए भाई हम तो तेरह में बता दिया काहे छोड़े जो पुराने लोग है उनसे कोई पूछ ले हम लोगे बारे में क्या उनका राय है अब बाकी में जो हो आप लोगों को जो चलाना हो चलाई है हमको कोई मतलब नहीं जो इच्छा हो करते रहिए अपना लेकिन हम लोग मुअ आउज ञांतों को जोड़ा जो तो एक जुठव करके चलेंगे और निस्जित रुप से समाज में प्रेम और भाईचारे का भाव रहना चाहिए य случай क्ष़र पाइदा करना चाहते हैं जग पाईदा करना चाहते हैं यह से जीज हम लोग नहीं होने देंगे और बिलकर करके हम लोग सब को एक जुट किये रहेंगे ताकि समाद इधर से उधर नहीं हो आप कुछ लोगों को बहुत तरह से अंधरूनी कारण से कोई किसी तरह से कहीं फसा हुआ है और उसको कहा जागा देखो इत्थ पाई ये काम करो तो हो सकता को इधर से उधर करें लेकिन जो ल सबीकर तमने इनको हम और बात बताते लेकिन अभी भागी गये और मिलेगा तम इनको एक एक चीज़ इनको हम बता देते कि क्या हो रहा था जी लेकिन चलिए तो अब इनको जो इच्छा हो आप कोई सवाल नहीं और आगे आगे इनको ठीक धंग से पता चलेगा और आप ज नहीं है कि हमको व्यक्तिगत कुछ इच्छा है हमारी एक ही इच्छा है कि सब एक जूठो करके बिहार को आगे बढ़ा है और देश को आगे बढ़ा है अब सब लोग मिलकर के आगए अभी बहुत खुसी की बात है इसलिए अब यही कहेंगे हम कि आप सब लोगों से और अस्ताव को सब लोग मिलकर के इसको फारिद करियों तो भागिये गए अपना देखना लिए जुए भाग गए नहीं तब ही रहते तब ही तहम और इनको कुछ पताते हैं संधाते